आप सभी के पसंदीदा सीनियल थपकी प्यार की डू में आने वाला है एक मेजर ट्विस्ट वेल थपकी और पूरब की जिंदगी में जहां अलरेडी इतना तनाव चल रहा था वहीं अब दोनों की जिंदगी में और कुछ घटनाय घटनी बागी है वेल दोनों की जिंदगी एक पट्री पर आने का नाम नहीं ले रही शुरुआत से ही दोनों की जिंदगिया उतार चड़ाव से भरी रही हैं और साथ ही साथ जब दोनों के बीच प्यार होने ही लगा था तब मुश्किलों ने आदस्तक दे दी अब आपको बता दें कि आने वाले दिनों में भी आप यहीं एक्सपिरियंस करेंगे कि किस तरह थपकी ने एक बड़ा कदम उठा लिया है वलब कमिंग एपिसोड की बात करें तो अब हालात इतने बिगड़ चुके हैं कि थपकी इस हद तक जा चुकी है कि वो अपनी जौब से रिजाइन कर पूरप से सारे रिष्टे नाते तोड़ कर कहीं चली जाती है जी हाँ थपकी ने खालातों से परेशान होकर पूरप का साथ छोड़ दिया है पूरप को हमेशा हमेशा के लिए अकेला छोड़ कर वो चली गई है अपनी राह चुनने के लिए थपकी काफी ज्यादा डिप्रेस होकर एक खत लिखती है जिसमें वो पूरप को वो सारी बाते बताती है जो उसे आज तक बुरी लगी थपकी बिना बताए कि वो कहां जा रही है वो अब निकल पड़ी है और साथ ही साथ आपको बता दे कि ये बात पूरप के लिए काफी ज्यादा शोकिंग है क्योंकि पूरप कहीं न कहीं अपनी बीवी को बहुत चाहता है थपकी से उसे प्यार हो गया था अब थपकी के इ विक और शौकिंग चीज एक्सपिरियंस करेंगे अपकमिंग एपिसोड में वो होगी थपकी का एक्सिडेंट वहीं आपको पता देगी उसका रास्ते में बीच रास्ते में उसका अक्सिडेंट हो जाएगा ऐसे में पूरब जब उसे ट्रैक करने ही वाला होता है मैनेच कर लेता है कि आखिर वो कहां है कहां पहुँची है कैसे उसे धूण निकाले है ये सारी बातें से पता चल जाती है उसी दौरान उसका accident हो जाता है। अब आखिरकार पूरब अपनी बीवी थपकी की जान बचा पाएगा या नहीं। थपकी से कभी मिल पाएगा या नहीं। ये accident आखिरकार थपकी की जिन्दगी कितना बदल देगी। यह सारी ही बाते होंगी देखना दिल्चास्प लेकिन फिलाल आपके क्या रीक्शन्स है थपकी प्यार की टू किये इस पाइसी स्वाना को लेकर अपनी राय हमें नीचे दिये कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं अपने पसंदीदा का लाकारों और सितारों से जुड़ी हर जानकारी और अपडेट पाने के लिए बने रहें तेली चकर के साथ